माफिया अतिक एहमद के दो नाबालिक बच्चों के रिहाई को लेकर जल्द ही फैसला लिया जा सकता है अतिक की बहन शाहीन एहमद ने डोनों बच्चों की कस्टेडी के लिए कोट में याचिका दाखिल की जिस पर सुनवाई करते हुए मंगलवार को सुप्रीम कोट ने यूपी बाल कल्यान समीती को इस मामले पर एक सप्ताह के भीतर फैसला लेने के निर्देश दिये इस मसले पर अगली सुनवाई अगले सप्ताह होगी माफिय अतिक एहमद के दोन नाबालिक बच्चों के रिहाई को लेकर जल्द ही फैसला लिया जा सकता है अतिक की बहन शाहीन एहमद ने डोनों बच्चों की कस्टेडी के लिए कोट में याचिका दाखिल की जिस पर सुनवाई करते हुए मंगलवार को सुप्रीम कोट ने यूपी बाल कल्यान समीती को इस मामले पर एक सप्ताह के भीतर फैसला लेने के निर्देश दिये इस मसले पर अगली सुनवाई अगले सप्ताह होगी